Hello everyone, आज के इस session में हम discuss करने जा रहे हैं Class 9th Biology के chapter The Fundamental Unit of Life के दो और New Topics आज के इस session में जो first topic हम cover करेंगे वो होगा Prokaryotic and Eukaryotic Cells और second topic जो आज हम पढ़ेंगे वो होगा Cell Wall previous session में हमने cell के उपर कुछ basic discussion किया था जैसे कि cell की discovery किस ने करी, कैसे करी cell की पूरी history, cell theory, यही नहीं पिछले lecture में हमने unicellular और multicellular organisms के उपर भी बात करी थी और इतना सब कुछ पढ़ने के बाद इन सारे topics के उपर हमने कुछ questions भी solve कर लिये थे अपने DPP के through तो अब जब हमने इतना सब कुछ पढ़ी ही लिया है तो अब बारी आती है अपने chapter में और आगे बढ़ने की और नए topics को पढ़ने की तो यही है आज के हमारे session का target hopefully आप सभी को समिन में आया होगा तो अब एक काम करते हैं अपने target को achieve करने के लिए आईए हम करते हैं अपने session की शुरुआद एक ऐसा platform जहां पर आपको provide करवाई जाती है एकदम quality education एक ऐसा platform जहां पर एक चीज़ definite है और वो है आप सभी की success तो इसी अच्छी बात से हम शुरू कर लेते हैं आज का हमारा ये session जहां पर हम अपने chapter के कुछ new topics को discuss करेंगे ठीक है आज़ो start कर लेते हैं अब देखो वैसे है कि इससे पहले कि हम prokaryotic and eukaryotic cells के उपर बात करें मैं यह चाहती हूँ कि आपकी NCRT book में एक छोटू सा topic दिया हुआ है तो पहले हम उसको फटा-फट से पढ़ लेते हैं तो उस छोटू से topic को हम पढ़ते हूँ और उसके बाद में हम बात करते हैं prokaryotic and eukaryotic cells की ठीक है और फिर उसके बाद में हम कहानी पढ़ेंगे cell wall की तो सबसे पहले शुरवात हम कर लेते हैं NCRT के उस छोटू से topic के साथ अब वो है क्या छोटू सा topic वो है cell size, shape and number basically इस topic में हम cells के shape उनके size और उनके number की बात करते हैं अब देखो ऐसा है बिटा की cells का जो number है इस topic के उपर actually सब topic के उपर हम already अपने पिछले lecture में बात कर चुके हैं कैसे? अरे भाई हमने unicellular और multicellular organisms की बात करी थी ना unicellular organisms क्या होते हैं? कुछ ऐसे organisms जिनकी body में ले दे करके एक ही cell होता है उनको हम single celled organisms भी बोल सकते हैं जैसे कि एक bacterium body में एक ही cell होता है paramecium body में एक ही cell है amoeba body में एक ही cell है वहीं कुछ organisms ऐसे भी होते हैं जिनकी body में बहुत सारे cells होते हैं बहुत दूर नहीं जाएंगे अपनी ही बात कर लेते हैं अपनी खुद की body की बात कर लेते हैं हमारी body में तो billions and trillions of cells होते हैं countless number of cells होते हैं हमारी body में तो हम अपने आपको क्या बोलेंगे या हम जैसे जो बाकी organisms हैं जिनकी body में बहुत सारे cells हैं उनको हम क्या बोलेंगे उनको हम बोलेंगे multicellular organism body में बहुत सारे cells हैं कितने सेल्स हैं उससे मतलब नहीं है बस इतना समय लोगी हाँ एक से ज्यादा सेल्स है ना मतलब multicellular organisms ठीक है तो unicellular और multicellular organisms की कहानी पढ़ने के बाद कहीं न कहीं हमें यह समझ में आ जाना चाहिए कि organism to organism cells का नंबर vary करता है I repeat organism to organism cells का जो नंबर है बेटा वो definitely vary करता है मतलब आप यह नहीं बोल सकते कि मैं चलू ठीक है हमने माल लिया कि cell is the structural and functional unit of life हमने माल लेकिन अब हमारी condition यह है कि इस planet earth पर जितने भी living organisms हैं छोटे बड़े मोटे नाटे पतले दूबले कैसे भी इस planet earth पर जितने भी living organisms हैं सभी में सभी की body में cells का number same होना चाहिए common होना चाहिए जैसे कि अमीबा है उसकी body में एक ही cell है तो फिर हम जो है human beings की body हमारी body में भी केवल एक cell होना चाहिए क्यों कि अमीबा की body में एक cell है अब एक एक्जांपल अपन लेते हैं एक चीटी मालो की चीटी की बॉड़ी में दस हजार सेल्स है अब मुझे नहीं पता एक्जाटली कितने सेल्स होते हैं चीटी की बॉड़ी में मालो हम एक एक्जांपल ले लेते हैं रफली की एक चीटी की बॉड़ी में छोटी सी चीट ही होने चाहिए बाकि हमें किसी चीज से और मतलब नहीं है हम ऐसा नहीं बोल सकते हैं क्यों क्योंकि organism to organism बिटा cells का नंबर वेरी करता है और यह चीज आपको अपने दिमाग में बिठा लेनी चाहिए हमारे प्लानेट अर्थ पर कितने सारे living organisms हैं बहुत सारे हैं और सभी की बॉड़ी में cells का नंबर वेरी करेगा है ना जैसे की मालू अगर हम plants की बात करें तो मेरे पास एक छोटो सा गुलाब का पौधा है ठीक है और दूसरी तरफ मेरे पास एक यूकिलिप्टिस ट्री है आपने यूकिलिप्टिस का पेड़ आई होब देखा होगा चलो चोडो यूकिलिप्टिस चोडो गर नहीं देखा तो mango tree ले लेते हैं ठीक है मेरे पास एक छोटो सा गुलाब का पौधा है रोस प्लांट और एक मेरे पास क्या है mango tree है बड़ा है काफी बड़ा है कहने को तो दोनों ही पौध हैं दोनों ही plants है लेकिन फिर भी इनकी body में cells का नंबर क्या करेगा वेरी करेगा ओविसली गुलाब का पौधा छोटा है साइज में छोटा है तो उसमें cells का नंबर कम होगा दोनों ही multicellular organisms है बेटा गुलाब का पौधा भी और वो mango tree दोनों ही क्या है प्लांट है और दोनों ही multicellular organisms है लेकिन यदि हम गुलाब के पौधे की बात करेंगे तो वह छोटा सा पौधा है तो उसमें cells का नंबर comparatively कम होगा और आम का पेड तो बहुत हूचा होता है बहुत लंबा होता है उसकी different branches होती है पत्या होती है फ्रूट भी उस पर लटके होता है mango है न कच्ची कहरी गर्मियों का मौसम आ गया अब तो खूब खाएंगे कच्ची कहरी है न तो वो तो पेड कितना बड़ा होता है तो कहने को तो वो भी क्या है multi cellular organism उसकी body में भी बहुत सारे cells है लेकिन हा रोज plant के comparison में उसकी body में बहुत सारे cells होंगे countless cells होंगे ऐसे ही आप human beings का भी example ले सकते हो कि suppose आपके सामने मैं खड़ी हुई हूँ और वहीं आपके सामने एक छोटा सा newborn baby है newborn baby और मैं हम दोनों ही इंसान हैं हम दोनों ही human beings हैं और हम दोनों ही क्या है multi cellular organisms हैं लेकिन अगर मैं newborn baby की बात करूँ छोटे से बच्चे की बात करूँ तो definitely उसकी body में होंगे बहुत सारे cells लेकिन मेरे comparison में उसकी body में number of cells कम होंगे क्योंकि वो छोटा सा है और मैं उससे बड़ी हूँ health में, height में, age में तो obviously मेरी body में number of cells क्या होंगे? जाधा होंगे है ना? तो ये बात अपने दिमाग में बस fix कर लो कि organism to organism cells का number vary करेगा मैं तो कहती हूँ तुम लोग इसको यहा ना यहाँ पर लिक भी लो अपने शब्द में लिक लो कि organism to organism cells का number vary करेगा I hope इतने सारे जो आप सभी को मैंने examples दिये हैं उससे आपको ये point दो clear हो ही गया होगा ठीक है चल तो नंबर की बात तो हमने पिछले लेक्चर में भी करी थी और और भी जादा कर ली आज के इस लेक्चर में तो ये वाला जो सब टॉपिक है अपने छोटू से टॉपिक का वह आपको clear हो गया होगा ठीक है अब हम बात कर लेते हैं cells के shape और size की सबसे पहले हम शेप की बात कर लेते हैं ठीक है अब हम अलग-अलग होते हैं चीज्स के shape बी अलग-अलग होते हैं जैसे कि अपनी ब्रटी की बात कर लेते हैं कि में हम तो क्या है multicellular organism है, body में बहुत सारे सेल है, countless cells है, तो कहीं न कहीं पता नहीं क्यों हमारे दिमाग में ये बैठा होता है कि हमारी body में बहुत सारे cells है, तो हमारी body का हर एक जो cell होगा, मैंना हमारी body में जो इतने सारे cells है, सारे ही cells का जो shape है, वो एक common shape होगा, suppose spherical या oval, चीक है, तुमने बहुत सारे cells का shape कैसा है, ऐसा oval है, spherical type है, oval type है, ऐसा लगता है ना, लेकिन ऐसा है नहीं, body हमारी, बहुत सारे cells, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर cell का जो shape है बेटा, वो यही रहे, overly, spherical ही रहे, अरे अलग-अलग shape भी हो सकते हैं, जैसे कि, देखो, आपकी NCRT book में, देखो, NCRT book की एक खास बात है, वो जादा कुछ बोलती नहीं है, एक statement छोड़ देती है, यह एक diagram छोड़ देती है, और बच्चे उसे में घुम जाते हैं कि बापर, यह diagram क्या बोल रहा है, यह statement क्या बोल रहा है, अब उसी चीज़ को समझाने के लिए, उस छोटे से sentence या बेसिक से diagram को समझाने के लिए जो है, आपके जो teachers हैं, वो मेहनत करते हैं, क्योंकि मुद्दा वही है कि हमें NCRT की हर एक line, हर एक statement, हर एक diagram हमें समझ में आना चाहिए, तभी हमारे marks अच्छे आ सकते हैं, तभी हमारा concept, marks भी छोड़ दो, जाए गड़े में, तभी हमारे concepts जो हैं, विज़्दम clear हो सकते हैं, चीके, अब यह देखो, NCRT का यह diagram देखो, यहाँ पर तुमको human body के ही, अलग-अलग cells दिखाये जा रहे हैं, मैंने क्यों अपनी body का example लिया, क्योंकि NCRT भी वही बात बोल रही है, देखो, यह है nerve cell का diagram, यह हमारी body का, not हमारी body का, बेटा, यह longest cell होता है, It is the longest cell, longest बोला है, largest नहीं बोला है, largest पता है क्या होता है, कौन सा cell होता है, ओस्ट्रिच का अंडा, मुर्गी का अंडा तुम लोगों ने देखा होगा, खाया भली न होगा, लेकिन देखा तो होगा, कुछ बच्छों ने खाया भी होगा, वो अंडा क्या है बेटा, वो एक आप बोल सकते हों कि Sally तो है मुर्गी का जो अंडा होता है ना वो क्या है एक Sally तो है एक Sally तो है और वहीं एक ostrich आपने देखिए होगी बहुत बड़ी सी होती है एक पता नहीं कौन सा देश है मुझे याद मी आ रहा है उस पर तो जना ostrich भी बैटके रेज भी लगाते हैं लोग बहुत बड़ी सी चुडिया होती है कहने को चुडिया है लेकिन उसके पैर दिखना कभी इतने फानी लगते हैं कि कुछ पूछो नहीं तो जो ostrich बर्ड बेटा उसका अंडा इतना बड़ा होता है पूरा खांदान मिलके एक और बना के खा सकता है पेड़ बर जाएगा ठीक है तो कहने को एक छोटा सा मुर्गी का अंडा और एक कहां ostrich का अंडा साइज वेरी करा की नहीं करा है ना तो लार्जिस्ट सेल होता है वो ostrich का अंडा और यह जो नर्व सेल है इसको अपन नियूरॉन भी बोलते है जादा इसके उपर हम बात अभी नहीं करेंगे क्योंकि जो अपना अगला चैप्टर है ना टिशू उस चैप्टर टिशू में हमको नूरॉन का स्ट्रक्शर बहुत ही डी टेल में जाकर पढ़ना है जो दो अगी बस बात करेंगे आगे ठालेंगे अपने लेक्चर में ठीक है यह वे लॉंगे सेल है वो ऑस्टेश कांड नौट जहरा तुम इसका शेव डेखो कैसा है तुम तो भी शेड़ेखो तैर तैर रहे होंगे तो हम अपने दिमाग में कुछ इस तरह की इमेज बना लेते हैं लेकिन वही बात है कि जरूरी नहीं है कि आपको हर सेल का जो शेप है वह ही देखे अलग-अलग से भी पॉसिबल है और होते हैं बिल्कुल पॉसिबल है जिसे कि देखो नूरॉन नर्व सेल इसका तुम शेट देखो कितना अजीब सा है यह यह कुछ इस तरीके से इसको पन इस वाले पार्ट को जो है सेल बॉडी बोलते हैं अंदर जो है नूकलियस होता है और आजू यहीं से क्या होता है कुछ ऐसे ब्रांचेज निकल जाती है दिख रहा है तुमको की नहीं दिख रहा है अपनी एंसे आटी बॉक खल के देखो दिखेगा उसमें ठीक है तो यह बीच वाले पॉर्शन को पन सेल बॉडी बोलते हैं अंदर नूकलियस होता है साइटो ठैटोड़ के मोटी सी होती है वहीं इस इत्याल बोड़े के दूस्य इन्डों से इसल्पटाय के दूसरे एंड से एक और हो लंबी सी उनो प्रोजक्शन बाहर स्पाथी है और यह सिंगल होती है एजुके नहीं च्छोटे-डोटे यह ब्रांज यहां यहां सची जो प्रोजेक्शन ऩप्मैइन और अंभर इंट दे और तो और यह अपने अट पर जाकर के टर्मिनल एंड पर जाकर चीन देखो यह भी जो आप रां थ जाती है एक लालाल जתח Jai के पेड़ बना रहे हूं, पेड़ नि बना रहे बेटा, ये हमारी बॉड़ी के हम निुरॉन्स बना रहे हमारी बॉड़ी में भी बहुत सारे निूरॉन्स होते हैं, हमारे ही शरीर के ये सेयल है ये, कितना अजीब सा बैक है न आप कि मैं इतना अजीब सा शेप क्यों है क्यों कि बेटा नियूरॉन को जो function perform करना है न उस function के लिए उनका ये अजीब सा शेप होना जरूरी है तुम्हें का लगता है बस एह वही मन करा भगवान ची को कि इसका शेप ऐसा बनाएंगे इसका शेप ऐसा बनाएंगे नई जो भी चीज होती ना हमारी बॉड़ी में उसका एक आप बोल सकते हो कि significance है उसके पीछे एक राज चुपा है जिसके कारण वो चीज हमारी बॉड़ी में हो रही है अगर neuron का nervous cell का शेप ऐसा है तो क्यों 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 कोई ना कोई reason होगा क्या reason है इसको जो function perform करना है हमारी बॉड़ी में उस function के चलते उसके कारण cell का shape कुछ ऐसा हो जाता है example मैं आपको देती हूं जैसे कि suppose मैं इसे कुछ काम कर रही थी ठीक है और मेरे हाथ पर अचानक से एक मख्या करके बढ़ गई ठीक है यहाँ पर एक मख्या करके बढ़ गई अब ये जो मख्या करके बैठी है इसकी जो जानकारी है बेटा मेरे हा नेगी ब्रेंग क्या करेगा ब्रेंग अपने पुराने कच्छे चिठे निकाल के जो है ना आप बो लोगे की देखे का की अच्छा अच्छा अब ये समझव कि मैं तरफ काम जिसे की यह अपने साथ होता है ना कि अपन कुछ काम कर रहे होते हैं और चानल से मख्या के हम देखते तक नहीं कि हाथ पर आके क्या वेठा तो मैं क्या पता होते हैं तो कि तुमारे हाथ में मधुमक्खी आके बैठी हो लेकिन नहीं हम देखते हैं कि मच्छा रहेगी मख्खी है कि क्या है अपना हाथ जटकारते हैं और ताकि जो भी बैठा है वो उड़ जाए ऐसा ह अपना हुता है किल कि तैसलár यह पर जो है मख्खी आकर बैठी अब इसकी जो जानकारी इनफर्मेशन की प्रोसेशन करेगा कि अच्छा पिकले बार जब skin पर ऐसा sensation हुआ था तो मक्खी आ करकी बैठी थी हो सकते है कि इस बार भी क्या है मक्खी आ करकी बैठी हो फटाओ इसको तो क्या होगा brain information की processing करेगा और processing करने के बाद एक आप बोल सकते हो कि order generate करेगा कैसा order कि हाथ को जटकारो ताकि जो मक्खी है वो उड़े तो brain का ये जो order है बिटा वो भी आप बोल सकते हो कि signal के form में impulse की form में तहां जाएगा हाथों की muscles के पास जाएगा और फिर क्या होगा muscles ऐसे contract relax करेंगी जिसके करन अपना हाथ क्या होगा ऐसे जटकारेंगे हम और जो मक्खी है वो उड़ जाएगी तो बिटा ये जो information गई ना मक्खी की बैठेनी की brain के पास और brain का जो order impulse की form में ये signal की form में पहुंचा हाथ की muscles की पास ये कैसे हो रहा है आना जाना तो बिटा ये आना जाना होता है इन्हीं neurons के कारण local जैसे कि तुमारी旖न हम है ठीक है इसमें लीक्ठी फैसे हैं टीक्षा फेस्ट लीडाटें अर ही लगद्धी प्रमालों किक Het क्षा ब्रहिए यह टुम्हारा ब्रे Immer के चोटी आप लोगां में bre시면 की छोटी यह यह एपनी स्पाइनल कॉर्ड होती है पीछे जो जाती है स्पाइनल कॉर्ड अपनी जो पीछे रीड की हड़ी होती है वर्टिबल कॉलम उस वर्टिबल कॉलम के अंदर बेटा क्या होती है स्पाइनल कॉर्ड होती है उसी को अपन बोलते हैं ब्रेन की चोटी ठीक है तो यह स्किन पर आपकी जो है आपर एक नियूरॉन होगा यह नियूरॉन हो ठीक है अब मक्की हाथ पर आ करके पैठी है उसकी जानकारी यह रोण सिग्णल के फॉर्म में इंपल्स के फॉर्म में यह क्या करेगा चया पुचिर करेगा जैसे कि आपने वह क्रिकेटर लोगों को मिदलब cricket खेलते हुए तो आप लोगों ने देखा ही होगा ना अपने ये क्रिकेटर लोगों को जिसे कि अगर fielding करनी होती है या ball catch करनी होती है तो हमारे क्या करते है sports person कि अपने हाथ को अपनी उंगलियों को ऐसा फैला लेते हैं ना ताकि ball को पकड़ लिया जाए उसको capture कर लिया जाए वैसे ही ये जो neuron है बेटा ये जो cell है इसको क्या करना है मखी की बैठने की जो जानकारी है जो information है उसको capture करना है ट्रैप करना है तो इसी लिए ये जो neuron की जो cell body होती है यहां से क्या निकलते हैं ऐसे projections बाहर निकलते हैं जिनको हम बोलते हैं डेंडराइट और ये डेंडराइट क्या करते हैं जानकारी को या जो भी signal है जो impulse है उसको capture करने में मदद करते हैं कि कहीं जानकारी छूट ना जाए क्याप्चर कर लेते हैं इसलिए सेल बॉडी से देखो ऐसे कुछ प्रोजेक्शन जो है बाहर निकलते हैं फिर इसके बाद में क्या होगा वही जानकारी इंपल्स के फॉर्म में सिग्नल के फॉर्म में क्या होगी यह इसके अलॉंग जरी और कहां पोँच गई ब्रें तक पॉच्छ गया करेगा पूरी इंफॉर्मिशन की रॉसेसिन करेगा कि अच्छा च्छा मकई बैटी मकई बैटी है और जन्रेट किया हाथ जटकारों मसल्स है हाथ की वो कॉंट्रैक्ट करेंगी हा जटके तो मकी जो है अपने आप वाला है यहां से एक और brain से neuron आएगी और हाथ की जो muscles हैं उनके पास brain का order ले करके यो लोग आएगे ठीक ना यह देखो एक और neuron आया है जो brain के order को in the form of signal यह ले करके आएगा और हाथ की muscles तक देखे जाएगा कि भईये सुनो brain को order आया है contract करो तो जैसी हाथों की muscles ऐसे contract करें गी तो हाथ हमारा जटकेगा और mature जाएगी तो तुम्हें इन neurons का बेटा function समझ में यह मैंने तुमको क्यों बताया यह अभी तुम्हारे syllabus में नहीं चिंता मत करना कि oh my god, बदलब neuron का structure है तुम्हारे syllabus में भी हम पढ़ेंगे और neurons काम कैसे करते हैं वो भी हम पढ़ेंगे ठीक है लेकिन अभी तुमको basic समझ में आया कि neurons का यह जो अजीब सा structure होता है वो क्यों होता है यह शेप अजीब सा क्यों होता है क्योंकि इनका काम है वो एक और example में तुमको बताती हूं यह दिख नहीं तुमको RBCS यहाँ पर blood cells लिखा है blood cells में RBCS भी होती है red blood cells जिनमें क्यों होता है hemoglobin pigment और उसी pigment के करण हमारा जो खून है वो लाल रंग का होता है जो RBCS होती ही बेटा at maturity मला जो एक red blood cell जो है at maturity वो अपना nucleus खो देता है मला initially तो जो red blood cells होते हैं उनमें nucleus होता है बट जैसे जैसे वो mature होते जाते हैं उनका nucleus है बेटा वो गायव हो जाता है वो खो देते हैं अपना nucleus can you imagine कि बाप रे nucleus गया oh my god yes अब आप बुलोगी कि मैं अगर अंदर का nucleus है वो अगर खो गया तो cell का कुछ shape change नहीं होगा हां बिल्कुल होगा सेल का shape change पता है कैसा हो जाता है तुम लोग ने वो खाई है अगर नहीं खाई है तो अभी जाके खा क्या ना खाना नहीं मतलब खाने से पहले उसका shape देखना वो कुछ ऐसी हो जाती है shape में मतलब दोनों तरफ से दोनों साइट से ऐसे अंदर की तरफ धसी रहती है एलपन लीबे टॉफी ठीक वैसा ही shape हो जाता है किसका हमारी rbc का इसको अपन बाय कॉनकेव शे बोलते हैं कि दोनों तरफ से ऐसे अंदर की तरफ धस जाता है इसको अपन बोलते हैं अब आप बोलोगे कि मैं nucleus क्यों खो दिया अगर nucleus ना खोता तो shape ऐसा नहीं होता नहीं जरूरी था क्यों जरूरी था क्यों जरूरी था क्योंकि बिटा हर एक सेल तक oxygen पहुंच पाती है time to time efficiently इसलिए जो हमारे body के cells है वो मरते नहीं है क्योंकि उनको सही समय पर oxygen मिल जाती है nucleus हटेगा जगा बनेगी तो वहां पर भी क्या होगा हिमोगलोबिन आ करके सोर हो जाएगा ठीक है जैसे कि यह दिख रहा है तो उनको sperm यह यह स्पर्म इसकी टेल होती है मेल गामिट है अब आप बोलोगे कि मैं स्पर्म की टेल क्यों है है इसका इतना अजीब सर शेप क्यो संपर्म काम करेता मूब करें फीमिल ग्रावल करना और यह यूटरस है में और यह वजाईना एप यह बैठा हुआ यह डियाना में आप कुस्पाइब पहुंचना कैसे पहुँचेंगे यह तो पर हुंचना हुआ उपर तो कैसे और चाहिए करेंगे से पहुने पदेगा और तब जा करके यह बहुंच पाते है तक जाकर के वर्टिलेशिशन होता है तब जाके जाइगोड बनता है और एक नए जीवन की शुरुवात होती है पर बात यह है कि इस पर्म यहां तक पहुंचेंगे कैसे तो ऑविसली इनके पास कुछ होना चीना तब तो यह मूव कर पाएंगे तैर पाएंगे तो क्या करें इंको हात्मां डेते क्या नहीं इनको हम टेल दे सकते हैं तो इनके पास क्या ठिए टेल होती है ताकि ये शुम करते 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 ओवं तक पहुंचे तो हर एक सेल का बिटा जो भी शेप है उसके function की करण उसका वो shape उसने acquire किया है जैसे कि जो मारे muscle cells होते हैं वो ऐसे fiber like होते हैं यह दिख रहे हैं यह देखो smooth muscles है यह देखो कैसा है fiber like है धागे जैसा है क्यों क्योंकि उसका हमारी body में जो function है न उस वज़े से उसका shape ऐसा है यह देखो यह क्या यह fat cell है जिदना भी हम fat खाते न इनी fat cells में जाकर के store होता है तो obviously fat cell में क्या होना है fat को store करना है तो इसी लिए इस fat cell का आप जिदेखो nucleus side में एकदम shift हो गया है nucleus एकदम side में shift हो गया है और बीच में देखो एक बड़ा सा vacuole बन गया है बीच में यह बड़ा सा vacuole बन गया है जहां पर fat जाके store हो जाएगा तो क्योंकि इस cell का काम है fat को store करना इसली क्या करता है अपना थोड़ा सा shape change करता है ताकि maximum fat जो है इस शेलज का जो शेप होता है वह भी वैरी करता है वह भी डिफेरंट होता है अब धैड करता है कि ऐकृ ल, और और गैणिसम् की बॉडी में कहा लोकेटीड है और उसको क्या function performance करना है उसके basis पर सेल का जो शेप है हो डिसाइड होता है ठीक है अगर मैं आपको कुछ बैक्टीरिया की कहानी बताऊं तो जो हमारे बैक्टीरिया होते हैं यह जिनके सेल का शेप कैसा होता है देखो ऐसा रॉड लाइक कुछ बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जिनके बॉड या जिनके सेल का शेप है वो ऐसा स्फेरिकल टाइप होता है यह कुछ बैक्टीरिया ऐसे हैं जिनके बॉड या जिनके सेल का शेप कैसा होता है कॉमा जैसा होता है कॉमा जैसा होता है कॉमा जैसा यह तो कहने को तो बैक्टी रहा है स्पेरिकल हो रहा है रोड जैसा हो रहा है स्पाइल सेफ हो रहा है अमीबा बॉडी में एकी सब्से लेकिन एրागुलर शेप बेटा अमीब की तो बॉड़िकों कोई शेप होता ही नहीं है वह अपना शेप जो है चेंज कर लेता है पैरा में अपको पहले भी बताए बॉडी में एक ही सेल है लेकिन शेप कैसा है चपल जैसा स्लिपर लाइक शेप होता है उसके सेल का तो शेप वेरी करते हैं तो हमने बेटा नंबर की बात कर ली है न हमने नंबर की बात कर ली कहां थे हम हमने नंबर की बात कर ली हमने शेप की बात कर ली अब हम थोड़ी सी बात size के उपर भी कर लेते हैं कि बेटा size भी vary करता है मतलब size भी जोने different हो सकता है जैसा कि तुमको मैंने example में बताया कि neuron देखो longest cell है मारी body का largest cell क्या होता है ostrich का अंडा largest cell ostrich का अंडा सबसे smallest cell पता है कौन सा होता है mycoplasma ये तरह का बेटा bacteria होता है mycoplasma ने बेक्टिरीय ही है और इसके body का जो cell है पता है कितना छोटा होता है पता है इसका होता है .3 micrometre बहुत छोटा होता है average bacteria की body का cell का size है वो होता है थ्रिटू पाई माईक्रोमीटर मतलब बैक्टीरियम आप देखो ना अश्ञा यह देखो अंत कर अगरमें अवह सब क्यों कि ओसकेदि, हांक हुसरांडिंग तृक्टीरुया है, को हमारे बॉड़ी ओसे हातों पर हमारी स्किन पर हमारे मूँ पर हमारे बालों पर कितने सारे बैक्टीरिया बैठे हुए तो आप बोलों कि मैं दिखनी रहा है मैं बोलों कि ध्यान से देखो देखेगा आप बोलों कि नहीं मैं नहीं दिख रहा पता है कि नहीं दिख रहा क्योंकि यह जो बैक्टीरा है बेटा यह तने छोटे होता है कि यह बिना माइक्रोस्कोप के दिखने ही निवाले है कहां तो एक बैक्टीरियम उसकी बॉड़ी में एक सेल इतना छोटा कि तुम्हें नेकेड आई से दिखी नहीं रहा, तुम्हें चाहिए है माइक्रोस्कोप, बिना उसके तुम देख नहीं सकते, और वहीं ऑस्ट्रिच का अंडा, वो भी तो एक ही सेल है, दिखता है कि निखता, बिना माइक्रोस्कोप के, वह इतना बड़ा होता है कि अगर उसको पका के खाने की बाद हो, तो चार लोग असानी से जोना, उसको मिल के खाल और पेड़ भर जाए सबका, तो बेक्टीरियम इतना छोटा सेल, कि दिखता नहीं बिना माइक्रोस्कोप के, और ऑस्टिच का अंडा, एक सेल इतना ब माइक्रोमीटर, उसमें भी जो माइक्रोप्लाजम है, उसका जो साइज है, वो कितना होता है, पॉइंट थी माइक्रोमीटर, अपनी जो आरबी सीज है, उनका जो डायमीटर है, वो पता है कितना होता है, लगबग 7 माइक्रोमीटर, तो सेल का शेप, सेल का साइज, और सेल होना चाहिए नहीं, वेरी करेगा, ठीक है, आज आपन रीड कर लेते हैं, there is much variation in size, shape and number of cells in different organisms and also in various parts of the body most of the cells are only a few micrometers in diameter and are visible only with the help of microscope की, अधिकतर cells ऐसे होते हैं, जिनका जो size है in diameter वो कितना होते हैं, मैंदला, micrometers में होता है और केवल microscope की मदद से उनको देखा जा सकता है, cells spherical भी होते है, spindle shape भी होते है elongated, लंबे-लंबे भी होते है, polyhedral भी होते है या irregular shape की भी हो सकते हैं, जैसे कि जो amoeba है, irregular shape है, उसकी body का, कोई definite shape है ही नहीं the shape of cells is determined by the specific function they perform कि वो क्या function करने वाले हैं जैसे कि sperms के बारे में मैंने आको बताया कि कोई बोले कि मैं sperma के पास tail क्यों है क्योंकि उसको swim करके female reproductive tract में travel करके female gamit तक पहुँचना है, ओवम तक पहुँचना है आई बात समझने the number of cells is related to the size of the organ या body, कि cells का number कितना है कही ना कही वो इससे related होता है कि organ या body का size के, जैसे कि तुमको मैंने example दिया कि एक human, एक मैं हूँ और एक newborn baby है, उसकी body में भी बहुत सारे cells है, मेरी body में भी बहुत सारे cells है, पर क्योंकि उसका body size छोटा है, newborn baby का, एक दन छोटा ones होते हैं, जैसे कि elephant हो गया, whale हो गया, banyan tree हो गया, इन में तो बिटा countless number of cells होते हैं, माला इतने cells, इतने cells को तुम counting नहीं कर सकते हैं, और करना भी क्यों है, in multicellular organisms, the shape of the cells depend upon their position in the body, कि वो कहां positioned है, specific function जो वो फॉर्म कर रहे हैं, and their interaction with the neighboring cells, कि वो आपस में, जो neighboring cells हैं, उनकी साथ आपस में कैसे interact कर रहे हैं, उनकी बीच में कैसे उनों, चीजों का transportation हो रहा है, उस पी depend करता है, ठीक है, चल, तो ये छोटा सा topic हमने NCRT book का cover कर लिया है, मुझे लगता है कि ये पूरा topic जो है, तुमको अब अच्छे से समझ में आ गया होगा, अब हम बात करते हैं, अपने next topic के ओपर, जो की है prokaryotic and eukaryotic cells, ठीक है, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, एक prokaryotic cell की, प्रोkaryotic cell को समझाने के लिए, मैं तुम्हें एक बात बताती हूँ, और तुम उस बात को एकदम ध्यान से सुनना, ठीक है, अगर मैं तुमसे बोलूँ, कि पिटए जरा मुझे पताओ कि, अगर मैं तुम्हें एक cell बनाने के लिए बोलूं, तो तुम कैसे ड्रॉ करोगे, मैं तुमसे ड्रॉ करने के लिए बोल रही हूँ, तो तुम कैसे ड्रॉ करोगे, मैं तुम्हारे दिमाग में cell की क्या image आ सकती है, तो आप बोलोगी कि मैं, हम एक ऐसी membrane बना देंगे, अंदर cytoplasm डाल देंगे, उ नुक्लियोलस भी आ सकता है और साइटो प्लाजम में जो है सेल ऑर्गिनल्स भी आ जाएंगे मैं हमको तो ऐसा लगता है कि सेल कुछ ऐसा देखता होगा हमारे दिमाग में तो यही आ रही है सेल की इमेज अब अगर मैं आपसे बोलू कि देखो बेटा अब ना मैं एक सेल ड्रॉ करने जा रही हूँ ठीक है मैंने का देखो बेटा मैंने भी एक सेल ड्रॉ करा है देखो कितना अच्छा सेल है है देखो इसकी कितनी अच्छी सेल में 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 है देखो इसका कितना अच्छा साइट उप लाजम है देखो इसका कितना सुन्दर नूकलियस बेटा अब हम बहुत चुक है अपने next topic के ओप पर प्रोकिरिटा के ऊपर उसको समझाने के लिए यह तुमको यहां पर में बाप बता रही है। कि तुमसे मैंने पूचा कि बिट्टे तुम्हारे दिमाग में सेल की क्या है मिज़ तो तुम्हें उठा करके यह बना दी कि हां यह सेल मेंब्रेन हो गई साइटोप्लाजम हो गया, यूक्लियस हो गया अंदर उसके जो हो न नुकलियस प्लाजम हो गया, DNA हो गया, क्रोमोजोम हो गया, ठीक है अब तुम से मैंने बोला कि तुमहारी इमेज मैंने देख लिये cell की अब तुम ये देखो, देखो मैंने भी क्या करा है, cell ड्रॉ करा है ये देखो कित्ती शांदर cell membrane है देखो कितना शांदर मैंने साइटोप्लाजम बनाया है देखो मैंने कितना सुन्दर नूकलियस के अंदर का नूकलियर मटेरियल बनाया है देखो मैंने कितना सुन्दर नूकलियस बनाया है तो आप बोलोगे कि मैं एक मिनिट cell membrane तो दिख रही है cytoplasm भी दिख रहा है कोशिश करने पर चलो हम थोड़ा सा nuclear material भी देख लेंगे लेकिन मैं nucleus दिख नहीं रहा है मैं बोलूगी कि आरे यार ऐसे कैसे बनाया तो है देखो इतना सुन्दर nucleus बनाया तो है मैं बोलोगी कि नहीं मैं दिख नहीं रहा है मैं बोलूगी नहीं दिख लेक्वा मैं कि लेक्रोस्कोप लगा के दिख लेकिन cell का जो nucleus है वो कुछ समझ में निया रहे कि कहां से शुरू हुआ कहां खत्म है इस से अच्छा तो nucleus हमने बनाया यह देखो कितना बड़्या नूक्लियस शांदार नूक्लियस हमने बनाया था है हामे तो अबढ़ी चलो नहीं करी अभी तक हमने नाइंत में आ करके लेकिन फिर भी देखो आप से जादा अच्छा हमने सेल का स्ट्रक्चर ड्रॉक करा है देखो नूकलिस कितना डिफाइंड नजर आ रहा है कि धूंडने की जरुवत नहीं पड़ेगी अपने आप दिखेगा कि देखो यह हैं नू नूकलियर मटेरियल नहीं बनाया है बनाया तो है बेटा मैंने नूकलिस के अंदर का नूकलियर मटेरियल बनाया है लेकिन फिर भी नूकलिस नहीं दिख रहा है लेकिन इसमें दिख रहा है क्यों बस एक चीज़ का डिफ्रेंस है यहां पर एक चीज़ का डिफ्रेंस और हो है nucleus को surround करने वाली उसकी membrane उसकी covering उसका envelope तुम ने यहां पर जो nuts बनाया उसको तुम ने cover कर दिया & close कर दिया एक membrane से उसके envelope से कवर से मैंने क्या नहीं करा मैंने बस वही चीज यहां पर skip कर दी मैंने cell membrane बनाया मैंने साइटोप्लासमव indemipple नि के करने वाली उसको एंक्लोस करने वाली जो मेंब्रेन थी जो एंवलब था उसका कवर था मैंने वो ड्रॉव नहीं किया यदि अगर मैं वो ड्रॉव कर दूँ और फिर तुमसे बोलो कि आप बता न्यूक्लियश दिखा की नहीं तब लोगी कि हा मैं अब देख गिया अब देखिया न्यूक्लियश पहले नहीं दिख रहा था क्यूं क्यों कि न्यूक्लियस को सराउंड करने वाला जो एंवलब था वही गाया था और जैसे ही मैं करने के लिए जो उसका envelope होता है जिसको पन nuclear envelope होता है वो nuclear envelope nucleus को definition देता है कि यह है nucleus अगर मैं यह हटा दू nuclear envelope तुमको देखेगा nucleus और जहां मैंने यह बना दिया अरे बना भई हाँ जहां मैंने यह बना दिया बन क्यों नहीं रहा है चलो मैं बना दिया जहां मैंने nuclear envelope बना दिया तो nucleus को definition मिल जाएगी कि हाँ देखो यह है nucleus ढूनना नहीं होता है अगर nuclear envelope है तो nucleus को definition मिल जाएगी और हम बोलेंगे कि हाँ देखो यह क्या है well defined nucleus है और अगर nucleus के around उसकी nuclear envelope ही यदि missing है तो हम बोलेंगे कि अरे यह कैसा nucleus है भाई बिलकुल भी जो है properly या well defined nucleus नहीं है क्यों envelope नहीं डेफिनेशन नहीं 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 पता ही नहीं चल रहा कि कहाँ nucleoplasm कहाँ nucleot material कहाँ cytoplasm तुछ पल्लें नहीं पढ़ रहा कि आई बात समझ में और अगर तुमको यह बात समझ में आ गई बेटा तो बधाई हो प्रो केरियोटिक और यू केरियोटिक सेल का तुम्हें basic concept समझ में आ गया यहां पर जो initially मैंने ड्रॉ करा था वो था प्रो केरियोटिक सेल और जो तुमने ड्रॉ करा था अपनी समझ से वो है यू केरियोटिक सेल प्रो वर्ड कहां से आया है प्रिमिटिव वर्ड से आया है जिसका मतलब होता है पुराना जिसका मतलब होता है पुराना और केरियोटिक वर्ड आया है केरियोटिक वर्ड से जिसका मतलब होता है न्यूकलियस तो एक ऐसा सेल जिसका न्यूकलियस पुराना है क्या हो गया प्रोकेरियोटिक सेल के न्यूक्लियस में बई प्रोकेरियोटिक सेल का मतलब हमने क्या देखा कि एक ऐसा सल जिसका न्यूक्लियस पुराने टाइप का है तो आप बोलोगे कि मैं ऐसा क्या है प्रोकेरियोटिक सेल के न्यूक्लियस में कि आप उसको पुराने टाइप का नूकलियस बोल रहे हो तो मेरी बात सुनों बुनना ये दिखरा है तुमको ये बिना नूकलियर एनवलब वाला नूकलियस एकदम आप बोल सकते हो कि वेल डिफाइन नूकलियस तो ये बिल्कुल भी नहीं है कि तो इसी तरह कि बेटा सेल को तो पन बोलते हैं प्रोकिरीटिक नूकलियाज प्रिमिटिव टाइप मतलब क्या है कि नूकलियस को सराउंड करता नूकलियर envelope जब वो ही missing हो तो उसको हम बोलेंगे primitive टाइप का nucleus पुराने टाइप का nucleus और ऐसे nucleus वाले cell को पन क्या बोलेंगे prokaryotic cell पुराना nucleus होने का मतल़ संज में आगे ना यह तुमको मैंने पहले भी example दिया था introduction वाले session में कि पहले के time पर जो mobile phones आते थे वो keypad वाले होते थे काम तो उससे भी चलता था obviously जो keypad वाले phone से वो landline से तो बहतरी थे phone उससे भी कर सकते में लब calling उससे भी कर सकते थे messaging उससे भी कर सकते थे game उसमें भी खिल सकते तुमको पता है कि इस धर्ती पर इस planet अर्थ पर सबसे पहला जो organism आया था रहने के लिए वो कौन सा था वो था bacteria bacteria से ही बिटा क्या हुआ फिर और जीवन की और organisms की शुरुवात हुई सबसे पहले तो bacteria यह आये थे धर्ती पर रहने के लिए फिर उनसे और नए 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 organisms आते गए तो जब धर्ती पर जीवन की शुरुवात हुई थी उस समय जो organisms आये ऑवेसली पुराने जमाने की बात हो रही तो वहां पर जो और और जाम आए वो कैसे होंगे पुराने टाइप की रहे होंगे जैसे की bacteria पुराने टाइब का cell होगा, मतलब कि एक ऐसा cell जिसका nucleus पुराने टाइब का होगा मतलब कि एक ऐसा cell जिसके पास well defined nucleus नहीं होगा एक ऐसा cell जिसके nucleus को surround करने वाला nuclear envelope ही गाया होगा उसको पण बोलते है primitive type का cell और यह primitive type का cell कहां पाय जाता था? primitive organisms में जो सबसे पहले धर्ती पर रहने के लिए आये थे जैसे कि bacteria आज भी जो पिटा bacteria exist करते है ना उनके पास यही cells होते है क्योंकि वो primitive organisms बहुत पहले exist करते थे और बहुत पहले मतलब क्या basic features वाले basic features वाला cell जैसे कि nucleus को sound करने वाला envelop ही नहीं है well defined nucleus ही नहीं है लेकिन फिर भी cell जिन्दा है organism जिन्दा है सब बढ़िया है basic features अब आई बात समझ में कि एक prokaryotic cell का मतलब क्या होते कैसा cell जिसके nucleus को surround करने वाला nuclear envelope ही गायब हो यहनि कि कैसा cell जिसका nucleus well defined बिलकुल भी ना हो उसको पन बोलते है prokaryotic cell और वो organisms जिन्में की prokaryotic cells पाई जाते हैं उनको पर बोलते हैं prokaryotic organisms जो थे हमारे primitive organisms जैसे की bacteria चीक है वहीं हम बात करते हैं अब किसकी eukaryotic cell की you का मतलब क्या होता है true you का मतलब क्या होता है true एक ऐसा cell जिसका nucleus कैसा हो बिलकुल true हो true मतलब सच बोलता हो क्या नहीं एक ऐसा cell जिसका nucleus well defined nucleus nucleus को surround करने वाला क्या हो उसका envelope हो ताकि proper definition मिल जाने लिए से कि हाँ देखो यह है nucleus तो ऐसा cell जिसके पास well defined nucleus हो जिसके पास true nucleus हो उसको हम बोल देते हैं eukaryotic cell और वो organisms जिन्में की eukaryotic cells पाए जाते हैं उनको पन क्या बोलते हैं eukaryotic organisms true nucleus का मतलब यह होता है बेटा well defined nucleus एक ऐसा nucleus जिसकी आसपास क्या हो उसकी nuclear envelope जैसे कि हम majority बेटा जो इतने भी हमारे multicellular organisms है ना उनकी body में जो cells पाए जाते हैं वो actually eukaryotic cells ही होते हैं कि हमारी body में इतने सारे cells हैं हर एक cell कौन सा होगा yukaryotic cell होगा भई pro karyotic cells तो क्या है वो वाले cells जो जो primitive organisms में पाए जा रहे थे तो primitive organisms खुदी क्या थे बहुत ही simple type के थे तो उनकी अंदर जो cells थे वो भी बहुत ही simple एकदम basic type के थे जैसे कि pro karyotic cells अब जो नए organisms आए वो तो advanced feature वाले होंगे तो उनके body में जो cell पाए जाते हैं बेटा वो कौन से पाए जाते हैं advanced type के मतलब की eukaryotic cells तो जो multicellular organisms होते हैं बेटा उनकी body में जो cells पाए जाते हैं वो eukaryotic cells ही होते हैं वहीं अगर हम बात करेंगे unicellular organisms की तो आपको लोगे को कि मैम शाय जितने भी unicellular organisms हैं उन सभी की body में जो है ना pro karyotic cell पाए जाते हैं नहीं जितने भी multicellular organism हैं उनकी body में हर एक cell कैसा होता है eukaryotic cell होता है लेकिन जब हम बात करते हैं unicellular organisms की तो जो primitive unicellular organisms हैं जैसे के bacteria उनकी body में पाए जाते हैं pro karyotic cells और जो नए जमाने के organisms है unicellular जैसे की amoeba वगरा हो गया है ना आप बोल सकते हो की यूगलीना वगरा हो गया है ना जो नए जमाने की जो unicellular organisms हैं उनकी body में एक ही cell होगा लेकिन वो multicellular organisms हैं उन सभी की body में eukaryotic cells जो unicellular organisms हैं उनमें भी आप बोलोगे कि जो bacteria हैं उनमें पाए जाते हैं pro karyotic cells बाकी जो unicellular organisms हैं उनमें भी पाए जाते हैं eukaryotic cells तो I hope यहां तक कि पूरी कहानी आपको अच्छे से समझ में आ गई हो अब यह पूरी कहानी को सुनने और समझने के बाद कहीं न गहीं आपके दिमाग में एक सवार आ रहा होगा कि मैम ओगे हमने मान लिया कि pro karyotic cells क्या होते हैं eukaryotic cells क्या होते हैं ठीक हमने मान लिया पर क्या सिर्फ यही एक basic difference होता है pro karyotic a nukaryotic cells के बीच में ये pro karyotic cell के पास well defined nucleus न ही होता क्योंकि nuc्च को surround करने वाला nuclear envelope नहीं होता वही polar Goddess गदेप anted中共 to surround करने वाला nuclear envelope होता है क्या सिर्फ यही a eukaryotic cells के बीच में हां यह basic difference तो है है दोनों ही type के cells में लेकिन सिर्फ यही difference नहीं है और भी differences है between prokaryotic and eukaryotic cells जो nucleus वाला है यह तो basic difference इसके लाबा कुछ और भी difference है क्या आजाओ सीधेवाण differences की बात कर लेते हैं ठीक है यह भी हपन read कर लेंगे एक लेकिन सीधे अभी अपन आजाते हैं differences पर और differences पर Vinegartockus excel डिए हम बोवते हैं कि वह एक जो सेल है टोनिस टायब का सेल बेसिक बेसुक्त फीचर है ना जैसे कि वह अपने प्राने की जो कीवेड़ वाले फोन आते थे di bakia वाल कितना छोटोश होता था था सैमसंग कितना छोटोस होता था है ना तो यह जो प्रोकेरियोटिक सेल है बेटा यह भी तो प्रिमिटिव टाइप का सेल है ना तो इसका जो साइज है वो छोटा ही होता है कितना 1 टू 10 माइक्रो मीटर यह वैल्यू आपको याद करनी होगी ठीक है यहां पर रिलेशन भी दिया है कि भाई यह 1 माइक्रो मीटर बराबर होता है 10 is to power minus 6 मीटर के ठीक है तो प्रोकेरियोटिक सेल जनरली size में छोटे ही होते हैं कितने 1-10 माइक्रो मीटर वहीं अगर हम बात करेंगे एक यह क्रोटिक सेल की बटा तो यह जनरली size में बड़े होते हैं कितने बड़े 5200 micrometer, 5200 micrometer, तो please यह जो value है यह आपको learn करनी होगी, option नहीं आपके पास, कि pro-kiriotic cell छोटे होते हैं, कितना 1 to 10 micrometer और u-kiriotic cell बड़े होते हैं size में, कितना 5200 micrometer, where 1 micrometer is equals to 10 raise to power minus 6 meters, fine, चलो, फिर उसके बाद में हम बात कर लिते हैं कि इसकी cell organs की वैसे तो अभी दग हमने cell organs पढ़े नहीं हैं और हम अपने बहुती जल्द, upcoming lectures में, cell organs भी पढ़ेंगे, Golgi body, endoplasmic reticulum, plastids, यह सब कुछ पढ़ेंगे, चिंता मत करू, mitochondria, यह सब अपन पढ़ेंगे, लेकिन अभी के लिए आप बस इतना समझ लो, जो एक prokaryotic cell है, primitive type का cell है, फ्रनी जमाने का nucleus है, size में भी छोटा है, basic basic features है, तो obviously इसके cytoplasm में, आपको cell organs नहीं मिलने वाले हैं, Golgi body, mitochondria, endoplasmic reticulum, यह सब कुछ नहीं मिलने वाला, cell organs नहीं होते हैं, membrane bound cell organs, prokaryotic cell के cytoplasm में नहीं मिलेंगे, वहीं अगर हम बात करेंगे, eukaryotic cell की नए जमाने का cell, true nucleus है, well defined nucleus है, तो cytoplasm में membrane bound cell organs भी तो होना बनता है न, तो इसके पास सारे membrane bound cell organs आपको मिलेंगे, eukaryotic cell के पास, prokaryotic cell के cytoplasm में, आपको membrane bound organelles देखने को नहीं मिलेंगे, तो आप बोलो कि कि मैं ऐसे तो फिर मतलब ribosomes भी नहीं होंगे, राइबोजोम होते हैं, ठीक है, prokaryotic cells के पास भी ribosomes होते हैं, 70s टैप क्योंगे, आप बोलो कि मैं भी 70s का मतलब क्या है, एक टाइप है ribosomes का, इतना याद रख लो कि हाँ, prokaryotic cell के भी अंदर आपको ribosomes मिल जाएंगे, और eukaryotic cell तो है, advanced type का cell, तो इसके अंदर तो होंगे, ribosomes होंगे, इसके अंदर है न, एको दें, nucleolus, जो पाया जाता है, nucleolus के अंदर, actually यही पर बनते हैं ribosomes, ठीक है, यही पर बनते हैं ribosomes, तो nucleolus, prokaryotic cell में नहीं होगा, लेकिन eukaryotic cell में होगा, ठीक है, उसके अलावा, cell wall जो है, prokaryotic cell की, जैसे कि bacterium है बेटा, उसका जो एक cell है, उसके outermost covering क्या होती है, cell wall है न, cell wall को इपन पढ़ेंगे, वो बनी होती है, peptidoclycan की, वही अगर हम बात करेंगे, eukaryotic cell की, तो eukaryotic cell में बेटा, जो plant cells है, उनकी cell wall बनती है, cellulose की, जो फंजाए है, उनकी cell wall बनी होती है, है, kytin की, और अब हम बात करेंगे, अपनी मतलब की animal cells की, तो animal cells के पास cell wall होती ही नहीं है, तो prokaryotic cells की cell wall बनी होती है, peptidoclycan की, eukaryotic cell में, plants की, मनलब plant cell की जो cell wall है, वो बनी होती है, cellulose की, फंजाए में जो cell wall होती है, उनकी, इसका क्या मतलब है, एक ऐसा nucleus, जिसके around, उसकी nuclear envelope missing हो, गायब हो, एक ऐसा nucleus, जिसको proper definition ही नहीं मिली है, ऐसे undefined, या poorly defined nucleus को हम क्या बोलेंगे, nucleus नहीं बोलेंगे, उसको पन बोलेंगे, nucleoid, nucleus तो वो होगा न, जिसको उसकी definition मिलेगी, जब envelope पाई जाएगी आजू बाजू, जब envelope ही नहीं है, जब nucleus देखी नहीं रहा, proper definition ही नहीं है, उसको, तो nucleus क्यों बोलेंगे, उसको पन क्या बोलेंगे, nucleoid बोलेंगे, मतला कि prokaryotic cell के, cytoplasm में आपको nucleus नहीं, nucleoid मिलेगा, genetic material जो होता है, prokaryotic cell में, nucleus के अंदर आपको पता है, genetic material होता है, DNA, RNA, proteins बगएरा है न, अजब बढ़ेंगे, आगे जाकर कि nucleus के बारे में भी, तो genetic material मतलब होई, DNA, RNA बगएरा, ठीक है, वह आप बोल सकते हो कि prokaryotic cell में enclosed नहीं होता है, by nuclear envelope, और वो जो, फिर genetic, देखो, या तो आप बोलो कि, जो genetic material है, वो nuclear envelope से कैसा है, surrounded है, मैं देखो, जैसे कि, यह cell है, cytoplasm है, nucleus है, और उसके अंदर का यह genetic material है, ठीक है, अगर तो इस genetic material को surround करने वाला envelope होगा, तो तो आप बोल सकते हो कि, अंदर का जो genetic material है, वो cytoplasm से separated रहेगा, लेकिन, अगर मैं बोलू कि genetic material तो है, genetic material तो है, लेकिन वो nuclear envelope से enclosed नहीं है, तो जाहिर सी बात है, nuclear material जो है ना बेटा, वो cytoplasm में ही suspended रहेगा, या तो आप उसको एक ढखकन में बंद करके रखो, तो genetic material जो है, cytoplasm से अलग रहेगा, और अगर आपने ढखकन नहीं ढखा, तो genetic material cytoplasm में ही suspended रहेगा, ठीक है, तब यह लिखा हुआ है, कि an is present nuclear जो material है, या genetic material, it is suspended in the cytoplasm, in a region, और उसी वपन क्या बोगते हैं, nucleoid, genetic material is enclosed within the nucleus by a nuclear envelope, and it is not present in direct contact with the cytoplasm, वह यह ना कि अगर ढखकन ढखा हुआ है, तो genetic material जो है, वो cytoplasm के contact में नहीं आएगा, और अगर envelope ही नहीं होगा, तो क्या होगा, nuclear या genetic material, cytoplasm में ही suspended रहेगा, in a region, और उसी region को हम क्या बोलेंगे, nucleoid, example देख लो, prokaryotic cells के bacteria, syenobacteria, etc, eukaryotic cells के example, plant cells and animal cells, all plant and all animal cells, fungal cells, ठीक है, चला, अब एक बार हम पड़ाबट से read भी कर लेते हैं, the cells of bacteria and syenobacteria, like a well-organized nucleus, and are called prokaryotic cells, their DNA is not enclosed by a nuclear membrane, they also lack membrane-bound organs, the ribosomes which, sorry, the organisms which possess prokaryotic cells, उनको क्या बोलते हैं, prokaryotic organisms या prokaryotes बोलते हैं, and they are considered to be primitive organisms, पहले एक्जिस्ट किया करते थे, then eukaryotic cells, the cells of all the plants and animals possess a well-organized nucleus and are called eukaryotic cells, their genetic material is enclosed by a nuclear membrane they possess membrane-bound organelles like endoplasmic reticulum, Golgi body, mitochondria, plastics and vacuos, the organisms which possess eukaryotic cells are called eukaryotes, ठीक है, यह देखो, यह आपको बहतरीन सा prokaryotic cell का डाइग्रान दिख रहा होगा, cell wall दिख रही है, cell membrane दिख रही है, सब कुछ है, लेकिन देखो, यह क्या है, यह है, पूरा genetic material, है न, DNA वगेरा है, यह देखो, ऐसा DNA वगेरा है, यह, लेकिन देखो, यह envelope से, nuclear envelope से surrounded नहीं है, तो यह देखो, cytoplasm के अंदर जो है ना तैर रहा है बिलकुली, यह क्या है, इसको पन क्या बोलेंगे, nucleus नहीं बोलेंगे, इसको पन क्या बोलेंगे, अंदरिया हो गया, यह बोलजी बोडी हो गया, है न, सारे आपको ओर्गनल्स दिख रहे होंगे, चलो, यह होगे बात, prokaryotic and eukaryotic cells की, अब हम आ जाते हैं अपने अगले topic के ओपर, और जो है cell wall, और जैसा कि हमने देखा, कि cell wall सिर्फ जो है, plant cells में पाई जाती है, fungal cells में पाई जाती है, bacterial cells में पाई जाती है, animal cells में cell wall पाई नहीं जाती है, animal cell में बेटा, outermost covering के नाम पर, सिर्फ और सिफ क्या होती है, plasma membrane, वह यह अगर हम बात करेंगे, bacterial cells की, fungal cells की और plant cells की, तो उनमें, जैसे कि यह cell membrane है, cell membrane के बाहर, एक और आप बोल सकते हो की, covering पाई जाएगी, और उसी को अपन क्या बोलेंगे, cell wall, 9th के लेवल पर ना, हम जादा fungal cells की, या bacterial cells की बात नहीं करते हैं, हम बात करते हैं, plant cells, 9th छोटी क्लास होती है, तो जादा हम fungal cells और bacteria की बात करते ही नहीं, हम बात करते हैं, plant cells लेकर आपके लिए यह जाना ज़रूरी है, कि cell wall पाई कहां-कहां जाएगी, plant cells में, fungal cells में, और bacterial cells में, animal cells में नहीं पाई जाएगी, ठीक है, और ऐसा नहीं है कि जिन cell में, cell wall पाई जा रही है, उनमें cell membrane नहीं होगी, अरे बिल्कुल होगी, cell membrane सारे cells में होती है बेटा, plasma membrane ये cell membrane सारे cells में होती है, लेकिन कुछी cells दैसे होते हैं, जिनमें cell wall भी होती है, cell membrane के बाहर, एक और covering होती है, outer covering इसको पन भोते हैं, that is cell wall, plant cells में, fungal cells में और bacterial cells में, चीक है, तो जिन भी cells में, cell wall होती है, जिन भी cells में cell wall होती है, उनके लिए outer most covering क्या होगी, cell wall, और obviously, जो layer या covering, cell के सबसे बाहर है, वो cell को protect करने का काम करेगी, मतलब वो nature में कैसी होती है, protective covering होती है, protective है, तो थोड़ी सी rigid भी होना चाहिए, rigid मतलब की, मतलब flexible नहीं होती, जैसे कि आप cell membrane है, cell membrane तो जो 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 ना, ऐसे से मुड़ भी जाती है, cell wall नहीं मुड़ती है, cell wall intact रहती है, intact रहती है, आई बाद समझ में, तो plant cell में, fungal cell में, and bacterial cell में, अबलब वो सारे cells, जिनमें की cell wall होती है, उनमें, उनकी cell wall, outermost covering होती है, cell membrane के बाहर होती है, bacterial cell wall बनी होती है, peptidoglycan की, fungal cell wall बनी होती है, chitin की, और plant cell की जो cell wall है, वो बनी होती है, cellulose की, hemicellulose की, plant cell की cell wall, cellulose या hemisellulose की बनियों होती है ठीक है आउटरमोस कवरिंग होती है प्रॉटेक्टिव होती है नेचर में और रिजिड होती है जिए यसे मूर्थी बूर्थी नहीं होती है यह थिक है और प्रस सबसे बड़ी बात क्या है जैसे कि हर सुसाइटी के बाहर वाच्मेंन बैठें होते हैं ठीक है तो कभी-कभी ऐसा होता है कि एक वाच्मिन भाहिया ऐसे होते हैं जो दिखने में एकदम खडूस टाइप की देखेंगे बड़ी-बड़ी मूच है एकदम चहरे पर गुस्ता देखेगा लेकिन वो क्या करते हैं सिर्फ बैठे रहते हैं वो लोगों को देखत अब तक के लिए जा रहा है ना सब देखना लेकिन कुछ-कुछ सिक्टरिटी गार्ड ऐसे होते हैं कि बस वैसे गुस्से में बैड़े आएंगे और देखेंगे कि कौन आ रहा कौन रहा कि इसको रोखते नहीं है जो सेल बॉल है ना पिटा वो कुछ ऐसे ही होती है कि दो अब सेल के बाहर कुछ सब्स्टेंट सेद्स है कि जो सेल के अन्दर जाना चाहरा है है तो यह गुस्च्च वाली खडूस वाली है समखे है Remo ल dynasty गारग कि देख रही है कि अच्छा को यह बहुत समखच़ार होती है यह cell membrane बोलती है कि cell wall के बसकी बात नहीं है, अब मैं ही decide करूँगी कि कौन cell के अंदर आ सकता है और कौन cell के बाहर निकल सकता है, कहने को तो outermost protective covering है cell wall, किसी भी मतलब cell की जिसमें की cell wall होती है, यह लेकिन फिर भी rigid है, सब कुछ है, लेकिन फिर भी जो ना रोकती नहीं किसी को, तो presence of cell wall in the plant cells distinguishes them from animals, most of the plant cell walls are made up of cellulose, ठीक है, उसके अलावा, actually cell walls जो होती हैं, वो दो होती हैं, primary और secondary, जब cell young रहता है, तो उसके पास सिर्फ primary cell wall होती है, और जैसे-जैसे cell बड़ा होने लगता है, secondary cell wall भी उसके अंदर develop हो जाती, यह देखो, यह देखो, जैसे की, यह आपको यहापर तीन plant cell नजर आ रहे होंगे, ठीक है, यह देखो, यह आप, यहाँ देख लो, जैसे की यह एक plant cell है, यह cell wall हो गई, primary cell wall, यह cell membrane हो गई है ना, this is primary cell wall, और this is plasma membrane, तो जब plant cell young होता है, उसके पास primary cell wall होती है, फिर धीरे-धीरे क्या होता है, इसके अंदर एक और cell wall develop हो जाती है, लाइक दिस, यह हो गई, plasma membrane, यह बाहर वाली हो गई, primary cell wall, और यह अंदर वाली हो गई, secondary cell wall, ठीक है, कई पर बच्चों को लगता है, कि जो secondary cell wall develop होती है, वो बाहर होती है, नहीं बेटा, वो अंदर होती है, primary सबसे पहले आई थी, तो वो सबसे पहले रहेगी, मैंना सबसे आखरे में रहेगी, उसके अंदर secondary cell wall जो है, वो develop होती है, ठीक है, अब यहाँ पर आपको एक middle lamella का भी concept समझना होगा, जैसे कि दो adjacent plant cells हैं, दो adjacent plant cells हैं, ठीक है, यह इनकी primary cell wall होगई, यह secondary cell wall होगई, और यह plasma membrane होगई, ठीक है, अब इनको आपस में जोड के रखता होगा, भई दो adjacent plant cells हैं, आजू बाजू हैं, जैसे कि अपने घर में, अपने जो, जैसे कि आपका यह घर है, ठीक है, और आपके पडोसी का यह घर है, तो आप दोनों के ही घरों के बीच में, एक common wall होती हैं, यह आपका घर, आपके पडोसी का घर, दोनों ही घरों के बीच में, एक common wall होती हैं कि नहीं होती है, तो यह जो middle lamella है ना बेटा, यह actually common wall का ही काम करती है दोनों adjacent plant cells को जोड़ के रखने का काम करती है यहाँ देखो, यह, यह मैंने बना दी middle lamella यह एक cementing material का काम करती है This is middle lamella cementing material का काम करती है जो adjacent plant cells है जो adjacent, आजो बाजो जो plant cells है उनकी primary cell walls को आपस में जोड़ के रखने का काम करती है कि यह बीच में आ जाती है, जिसके कारण दोनों ही जो adjacent plant cells है, उनकी जो primary cell walls है वो आपस में, मतलब contact में आ जाती है तो यह एक cementing material का काम करती है ठीक, चलो जो primary cell wall is the first form wall of the cell and is produced inner to the middle lamella मतलब सबसे बाहर क्या होती ही देखो सबसे बाहर middle lamella हुई फिर उसके अंदर primary cell wall हुई और फिर उसके भी अंदर क्या होगी secondary cell wall होगी ठीक ठीक, the secondary wall is thick layer found inner to the primary wall अब functions क्या होता है cell wall के cell wall gives a definite shape to the plant cells वो यह ना कि rigid है cell wall किसी rigid है मान लो की मान लो की एक area मैंने बनाया ठीक है और इस area की boundary बनाने के लिए मैंने क्या करा plastic के वो जो disposable cup होता है प्लास्टिक के disposable cup की मैंने यहाँ पर boundary बना दी ठीक है मैंने सपोज यह जमीन का टुकड़ा खरीदा था मैंने यह जमीन खरीदी थी ठीक है और इसके around इसकी boundary बनाने के लिए मैंने क्या करा प्लास्टिक के जो disposable cup होता है ना मैंने वो रख दिये वहीं मेरे दोस्त ने क्या करा उसने भी जमीन खरीदी लेकिन इसकी boundary बनाने के लिए उसने सिमेंट और इटो का इस्तिमाल करा मतलब उसने क्या करा आजू आजू सिमेंट और इटो की दिवार जो है ना खड़ी कर दी अब तुम मुझे ये बताओ कि हम दोनों के जमीन में सुरक्षित जमीन किसकी होगी obviously मेरे दोस्त की क्यों क्योंकि उसने जो जमीन खरीदी उसके पास जो उसने boundary उठाई है वो दिवारों की उठाई है मैंना दिवार उसने बना दी boundary के तौर पे और मैंने क्या करा boundary के तौर पे मैंने प्लास्टिक के ग्लास रख दी है अब अगर सपोज मेरा कोई दुश्मन आया वो पताई क्या करेगा सपोज जो मेरा दुश्मन था ना मेरा दुश्मन का जो जमीन थी वो बिलकुल मेरे जमीन के पडोस में थी तो अब प्रेद्श मुथा क्या करेगा वह यहां से कुछ प्लास्टिक के कप उठाएगा उठाएगा है ना और कि यहां लाकर के रख देगा और यह जो मेरे जमीन थी उसको खुद रप लेगा क्यों ऐसा क्यों हो पाया क्या मेरे दोस्त की जो जमीन है उस पे ऐसा यह कबजा कर सकता है नहीं क्यों क्यों कि मेरे दोस्त ने जो बाउंडरी बनाई वो दीवारों की थी और मैंने जो दीवार जो मैंने बाउंडरी बनाई वो प्लास्टिक के कप की थी तो उसको असानी से क्या करा जा सकता है हटाया जा सकता है और शेप चेंज किया जा सकता है मेरे जमीन का देखो ना यह शेप चेंज नहीं हो गया खड़ा पलिया उसने मेरा कभजा कर लिया यही बात होती ही पिटा सेल वाल की सेल वाल कैसी होती है रिजड होती है सेल वाल रिजड होती है तो सेल का जो शेप है पिटा वो चेंज नहीं होने देती मिला एक डेफिनेट शेप प्रोवाइड कर देती है सेल को क्योंकि सेल वाल rigid है समझे तो cell wall gives a definite should to the plant cells it provides mechanical strength to the cell क्योंकि outer cell को strength चाहिए है तो obviously जो क्या outermost covering है उसको मजबूत होना चाहिए तो यह जो rigid cell wall है यह ना सिर्फ plant cell को definite shape offer करती है बल्कि mechanical strength भी provide करती है it protects the protoplasm against injury protoplasm का मतलब क्या होता है living part of the cell nuclear cytoplasm cell organs इनको मिला करके हम क्या बोलते है protoplasm तो injury से बचाता है it gives rigidity to the cell cell को भी जो है न यह आप बोल सकते हो कि rigid बना देता है कौन उसकी cell wall तो यह सारे cell wall के functions हो गए है आपको याद कर लेने है ठीक है that's all आज के सेशन के रिए बस इतना ही आज अपने cell wall prokaryotic and ukaryotic cells cell का number size and shape इन सब के उपर बात कर ली है अब हम मिलेंगे अपने अगले session में अगले session में क्या करेंगे इन ही topics के उपर कुछ questions को solve कर लेंगे अपने DPP में DPP आपको कहा मिलेगी इसी video के नीचे जो इसका description box है वहाँ पर आपको एक link मिलेगी link पर आप जाओगे तो आप वहाँ से DPP को download कर सकोगे free of cost है DPP download करना सबसे पहले अपने लेवल पर उन questions को solve करने की कोशिश करना नहीं अगर कुछ बने या कुछ doubt है सवालों में तो उन DPP के जो solution है वह आपको अगले दिन मिल जाएंगे ठीक है तो आज की session के लिए बस इतना ही अब हम मिलेंगे अपने अगले लेक्टर में अब तक के लिए keep learning with definite success पार चला बबाई have a good day